एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए जो आपका ग्री सहाउजा बुक है या जिसके पास वी के सिंगानिया है उन बच्चों को मैं यही बोलना चाहूंगा कि बुक आपको अंडर्सेंडिंग करने एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए जो बच्चा चाहता है कि सर हम बस pass हो जाए पढ़ाई लिखाई से हमें कोई लेना देना नहीं है सिर्फ हमें pass होना है तो tenure से pass हो जाएगा जो बच्चा चाहता है कि सर depth में हमें knowledge भी लेना है वो book से करे practice मैं simple से बात कहता हूँ पास होने के लिए tenure में वही content डाला है जो पेपर में आएगा और book के अंदर वो content भी available है जो कि पेपर में नहीं आता लेकिन knowledge के लिए जरूरी है तो वो आप तै करिए कि आपको knowledge लेना है या पास होना है ठीक है अगर knowledge लेंगे तो definitely पास हो जाएंगे लेकिन पास स्रिफ होते हैं इसे फिर डिक्कत है देखें चली ये question पढ़ लेते हैं यहाँ पे कहता है Mr. X on several assets several का मतलब बहुत सारे assets है but does not on any residential house घर भी नहीं है he sells the following during the financial year कहता है एक इसके पास shares है और इसके पास jewelry भी है debenture भी है car भी है he purchase small residential flat इसने घर भी खरीदा है आप देखो कि यहाँ पे कोई भी घर बेचा नहीं जा रहा है घर खरीदा जा रहा है तो यहाँ पे section 54F आ जाता है ठीक है आगे कहता है question में so on तो इस question को सवाल को तीन question मानके करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी जो बच्चा इसको सोचेगा कि एक ही question है तो वो परिशान रहेगा end तक तो ऐसे question को करने का सबसे easiest way होता है कि sir इस question को आप तीन तरीके से try करें तीन तरीके से मतलब तीन तरीका मतलब तीन अलग अलग पहले में shares वाला कर लूँ पहले में shares वाला कर लेता हूँ चलिए shares के वाला कर अब सर शेयर्स दो तरीके के होता है अगर लिस्टेट शेयर है तो indexation not allowed अगर सरी और अन्लिस्टेड है तो indexation allowed है अन्लिस्टेड के case में 24 महने count करना और लिस्टेड के case में 12 महने count करना है तो कहता है sir purchase करा है April 2010 में और इतने रुपे का खरीदा था sold करा है इसने 2021 में इतने रुपे का और through NSE और NSE पे paid किया STT जहाँ NSE वर्ड आजे तो listed है और fair market value है तो थोड़ा मैं shares की कहानी बता दू sir shares अगर listed हुआ तो आपको ध्यान देना है sir ये share खरीदे कब है या तो आपने खरीदे होंगे 31.1.2018 से before हाला के discuss किया है थोड़ा सा और या खरीदा होगा after 31.1.2000 अगर आपने before खरीदा है तो यहाँ पे FMV लेना है आपको on 31.1.2000 18 का sir इस सवाल में indexation की बात करें not allowed indexation अगर 31.1.2018 को अगर आपने बेचा है बाद खरीदा बाद में मैं purchase की बात कर रहा हूँ यह खरीदा बाद में है तो जो market price है वो लेना है simple सी बात है कोई आपका 31.1.20 वाला concept नहीं रहेगा 31.01 वाला कोई concept नहीं रहेगा तो यहाँ पे shares के case में क्या करने वाला हूँ मैं sale करूँगा सीधा सर्थ sale कितने का किया इसने कहता है कि इसने purchase तो किया था purchase किया था कब बहुत पहले 2010 में और फिर 21 के अंदर 3,57,900 सबसे पहले आप मुझे ये बात बताईए ये long term होगा या short term होगा मैं यहाँ पे minus करने जा रहा हूँ that is fair market value और fair market value क्या होगा सर ठाइला और ये कब की value लिया है हमने मैंने आपको सायद जो बच्चे पहले वीडियो देखे होगा चिताम बरम वाली कहानी बताई थी मैंने चिताम बरम कहा रहा हूँ क्या नाम था भी जो अरुन जेटली वाली कि उन्होंने time सारा change किया था जब capital game है share market तो उस वीडियो में यह question design किया गया है तो आपका यह LTCG माना जाएगा कितने एक लाग 7 और आगे और उन्होंने एक बात और भी कहा था मैं वहाँ पे तो हम करेंगे एक बात और बताया था कि एक लाग रुपए तक कि अगर आपकी capital होती है long term से तो exempt माना जाएगा एक लाग के बाद वाला taxable होगा हम उस पर बाद में भी discuss करेंगे ठीक है ना यहां तक क्लिए रहे है तो अब पहला point खतम होने के बाद क्या है इसका जोल्री जोल्री में क्या कहता है April 11 में sale some jewelry to Y और Y को इसने इतने का बेच दिया और he took 50,000 advance he had bought his jewelry 6 में लिया था इसने मतलब सर इसने आगी कहता है Mr. Y backed out from his deal and X forfeited 50,000 advance 1-5-2011 का on July 15, 2021 he sold the jewelry इसने फिर से बेच दिया कितने का सर 28,000,000 का जिस पे खर्चा हुआ इसका 20,000 का as आपका incidental expense या फिर brokerage कह रहो सबसे पहले तो सर sale consideration मैं इस कहानी को थोड़ा explain कर दूँ सर सेक्शन क्या बन क्या कहता है ये कई बार normally वैसे तो कुश्चन के अंदर jewelry के उपर बनाया गया है लेकिन मैं reality बता हूँ एक चार दो हजार एककिस में सर कितने का पांच लाख रुपे का आप इसे sold करने गए एक चार दो हजार दस में सर कितने का बेचने के लिए गए सर किस में ने कर दिया एक करना था एक करना था और बेचने गए दो हजार दस में आपने जिस पार्टी से ये बेचना चाहा उस पार्टी ने पचास लाख तो नहीं देया लेकिन हाँ token money यानि advance पैसा दे दिया मान लेते हैं उसने दो लाख रुपे का क्या दे रिया और बाद में वो पार्टी जो था वो मुकर गया भईया पैसे नहीं हम तो नहीं दे सकते हैं तो जब कभी हम किसी property को खरीदते टाइम पर पैसे जब दे देते हैं और अगर हम वो property नहीं खरीद पाते तो जितना advance हमन नहीं भी का तो अब बिखे गाई नहीं इसने 2021 के अंदर एक पार्टी ढूंडा और उसको यह property 60 लाख रुपे में बिख गया कहानी यहां यह आता है कि सर जो यह property बेचा गया है इसके अंदर पहले सरकार ने दो step लिए हैं पहले क्या होता था 2014 से पहले यानि 31 मार्च 2014 से पहले और अब बात करेंगे 31 मार्च 2014 के बाद गौर्मेंट रूल पहले क्या करते थे अगर आप ध्यान से देखो मैं रफली करूं तो सर आपका sales तो माना जाएगा यहां पे 60 लाख लेकिन जब माइनस करते थे ना cost of acquisition तो बोला गया सर cost of acquisition में से जितना आप advance ले चुके हो यानि आपका सर 5 लाख रूपे की खरीद थी 2 लाख तो आपको मिली गए ना तो 2 माइनस कर दो और बाकी जो बच गया कितना 3 लाख पर आप indexation करके यहां पे माइनस कर लो पहले पुरानी बात है यह थी पहले यह बोला गया था कि यह तो माइनस कर लो और बाकी पर indexation क्यों माइनस करने के लिए बोला गया था क्योंकि सर आपका actual cost 5 लाख रुपे नहीं है क्योंकि उसमें से आपने फोर फीचर के वे में यानि जो पैसा आपको advance आपने रिसेव किया है वो अपने पास रख लिया है तो वो तो आपके पास आई गया पैसे लगाए पास थे बाकी आपको मिली गया तो बाकी पर आप indexation करके क्या करिए indexation minus करिए और अब capital gain लगा दीजिए लेकिन 2014 के बाद government ने क्या कहा कि सर अगर 2014 के बाद जिसके पास भी advance पैसा आएगा और वो फोर फीचर करेगा तो वो capital gain का party नहीं होगा वो किसका part माना जाएगा सर other source उसका normal calculation होगा normal calculation का मतलब सर यह दो लाग नहीं समझ मैं यहीं बात आपको यानि अगर कोई भी advance amount आप फोर फीचर करते हैं 14 से पहले करते हैं फोर फीचर तो वो cost of acquisition में से less हो जाएगा फिर आपका indexation होगा लेकिन 14 के जब बाद करेंगे तो वो other source का part होता है वो cost of acquisition से कोई लेना देना नहीं है और मैं कहता हूँ उस advance का ही कोई लेना देना नहीं रहता question से बस दे रखा है आपको बोल रखा है कि 2015 के अंदर एक deal किया था वो पैसे फोर फीचर कर लिए हटाओ हमारे काम का वो नहीं है क्योंकि capital gain का party नहीं है हाँ लेकिन 2010 में ये deal हुआ हो 2010 में फोर फीचर हुआ हो तो ये minus करेंगे cost of acquisition में से त बताना चाहरा था आपको तो सर यहां पर क्या कहता है question में कि के एक sell किया इसने वाई को और agreed हुआ sell होने के लिए इतने का he took advance 50,000 के advance ले लिया he had brought jewelry 2006 में 2006 में इसने एक jewelry लिया और वो था 7.500,000 का तो sir cost of acquisition यहां पर selling expense भी है तो मैं थोड़ा सा करतूं नीचे less cost of acquisition कितने का लिया साड़े साथ लाग का बाकी देखतें आगे और कहता है कि वो amount जो था पचास अजार लिया back out मतलब वह पहले वाला बंदा जो था जब भी नाम था क्या नाम था इसका नाम तो दिया नहीं वाई वाई ने बोला भी है मैं तो नहीं ले रहा है jewelry back out हो गया तो उसने बोला भी इतने का किसी दूसरे वैक्ति को बेच दिया इस पर खर्चा भी कर दिया इसने सर कितने का खर्चा कर दिया legal 20,000 अब बात आती है सर sale consideration अब यहाँ पे आपने जो for feature किया है check करो 2014 से पहले deal हुआ था या 2014 के बाद deal हुआ है तो आपका यह deal जो हुआ था वो हुआ था सर 2011 में तो यानि यह cost of acquisition से अब minus होगा अगर यही 2015 में होता तो minus नहीं होता तो अब यहाँ पे जो हम cost of acquisition लेने वाले हैं सर यह लेंगे 7,000,000 कितने थे 750 था ना अब इसमें से हम पहले 50 minus कर देंगे सर बचा कितने 7,000,000 अब इंटु में 317 और divided by सर जिस साल खरीदा गया था उस साल का indexation खरीदा कब गया था 2006 में तो 6 का मतलब है आज 6,7 का 122 निकाल लिए इसका क्या आता है 7,000,000 पे यह indexation हाँ इसका बताईए 2,7 इसका भी बता दीजिए 18,000,000,000 Minus कर दिजी 9,6 0 सर ये दूसरे का complete पहले ये दोनों देखिए आपको समझ में आया सर लॉंग टरम लॉंग टरम बच्चों ने आंसर ही निकाल दिया पहले यहां तक देखिए आपको समझ में आया तीसरा point देखिए तीसरे point में क्या कहता है इसने क्या करा है सर कहता है sold debenture 45,000 का और purchase किया था 55 का क्या यहां पर indexation allowed है नहीं है इसका क्या होगा nature long term या short term सर ये always short term calculate होगा तो अगर मैं इस debenture की बात करूँ से हटा देते हैं shares वाले को सर point number 3 आ गया जिसमें debenture तो सर sale कितना होगा debenture सर 45 और cost of acquisition क्या है तो सर यहां तो STCG लग गया यानि 10,000 रुपे का यहां पर loss हो गया point number 4 चार में कहता है इसने एक मारूती कार जो sold कहता है his मारूती कार his का मतलब अपना है भाई personal है personal मारूती कार उसने बेच दिया कितने का दो पच्चिस का जिसको खरीदा था 3,50,000 तो यह personal assets हो गया तो personal assets हो सर capital assets का part तो यहां पर no capital gain पहले यह देख लीजे 4 point clear है फिर exemption पर आएंगे हम पहले देख लीजे 4 point clear है फिर exemption पर आएंगे पर आएंगे हम पर आएंगे हम पर आएंगे हम हाँ लगाएंगे पहले यह point देख लो 54 F अभी लगाना है मुझे कितने का घर खरीदा है 10 लाग का 5 minute 5 minute चले करें आगे कुशन फूर्थ बता दो थर्ड बता दो देखें फूर्थ के अंदर अगर आप प्रस्णल एकशेट्स की बात करें कि कोई भी प्रस्णल एकशेट्स आप बेचते हो एकसेप्ट वह पांच यए छे पउइंट जो थे वह क् unconditioned नहीं है लेकिन वह मूवेवल अगर है तो तो कार तो मूवेवल है ना तो jewelry में cover है ना तो painting में cover है ना तो art में cover है ना तो आपका archaeological collection में cover है ना तो sculpture में इस सब point में cover हैma तो personal assets हो गिया यह तो यह तो capital assets नहीं है तो इस पर capital gain निकलेगा ने तो इसलिए मैंने बोल दिया इस वाले point पर Naruto capital gain नहीं आएगा Number 4 डिवेंचर को जब कभी भी बेचते हैं, हमेशा short term capital gain होता है sir, और इसके अंदर indexation भी allowed नहीं है, क्योंकि interest मिलता है, इसलिए डिवेंचर का हमने सीधा सीधा minus कर दिया, ठीक है, यहां तक clear है, अब हमारा देखा जाए, अब ही 54 F भी देना है, कुछ बच्चे पूछ रहे थे, तो यहां देखिए, अब सारा capital gain निकाल देते हैं, पहले तो share से, sir, share से कितने निकले हमारे, 1079 00, फिर, sir, एक और capital gain आया, कहां से आया, sir, capital gain, jewelry से, sir, jewelry से कितने आया capital gain, total capital gain जो हो गया, हमारा कितने हो गया, count कर देना एक बर, total कितने हो गया, इन दोनों को plus कर दीजे, बस, नहीं, डिवेंचर हमेशा short term निकालना है, कितने, 769, अब, sir, minus करेंगे 54F, sir, क्यों 54F, क्योंकि residential house करीदा है, इससे पहले था भी नहीं, और assets में कोई और समान बेचा है, other than residential house, तो 54F क्या कहता है, कि आपका formula, अगर formula कहलो, normal कहलो, कहता है कि सबसे पहले, आपका capital gain कितना है, तो capital gain सरी यह है, clear, divided by net sale consideration, तो net sale consideration एक तो यह वाला भी लोगे, और एक यह वाला लोगे, जब दोनो capital gain ले रहे हो, तो net sale consideration भी कौन सा लोगे, दोनों लोगे, तो net sale consideration बताईए क्या आता है, यानि सर यह आएगा 3 plus 27 और सर multiply आजाएगा 10 लाक, क्योंकि यह proportionate basis पे मिलेगा, तो multiply क्या आजाएगा 10 लाक, पहले यह देखे समझ में आए कि नहीं है, multiply 10 लाक कैसे आया, यही formula था ना, capital gain divided by net sale consideration into my investment, तो मैंने इधर की जगा, उधर की जगा इधर लिगी दिया बस, कितने आ रहे हैं इसका, नहीं यह सब का solution चाहिए, 3, 4, 3, minus करके आगया हमारा, 7,603, चलिए, समझ में आये यहां तक, अब सर, अगर आप बोलते हैं, सर, capital gain कितना हुआ, एक यह हो गया, और यहां से क्या था, सर, loss, इस loss को subtract करके, आप capital gain निकालेंगे, टेक्स liability की बिलकुल बात नहीं चल रही, तो टेक्स liability की मैं discuss भी नहीं करूँ आप एक बात ध्यान रखना है, क्या capital gain में ATC का deduction मिलता है, capital gain में, अगर यहां बोलता है, investment कर रहा है, PPF में, तो मैंने वहां पे especially लिखवाया था, कि जिसके उपर special tax rate लगता है न, मतलब वो वाला tax rate कौन सा, up to 250 वाला, वो normal tax rate हो गया, और जो अलग से वह यह, 10 इस पे लगाओ, 20 इस पे लगाओ, 40 इस पे लगाओ, उस special हो गया, जिस किसी पे भी special tax rate लगता है, वहां पे government deduction नहीं देता, तो इनका पहले से rate कम है, 20% है, बाकी का तो 30 मान के चलो, इसका 20 है, तो जितने भी capital gain होंगे, चाहे आप short term में तो मिलेगा, LTCG, long term capital gain पे, आपका ATC का कोई exemption या deduction नहीं मिलने वाला, clearly, ATD का भी नहीं मिलेगा, वहाँ पे लिखा हुआ है clearly, मैंने अगर note आप देखोगे न, जो वीडियो बनाये था, वहाँ पे note है, अगर आपने note किया है, तो वहाँ पे check कर लिजिए, ATC से लेके ATU तक का कोई deduction उसको available नहीं है, debenture क्यों नहीं लिया, debenture STCG था, और यह LTCG बोलता है formula में, मैं यहाँ पे minus debenture कर दूँगा, और debenture 10,000 रुपे करके और बाकी का हम निकाल लेंगे, clear a point?